हेलो हेलो हेलो, हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Ashish Singh lectures के इस लेटेस्ट वीडियो में। प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होंगे और एएसएल के साथ आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग जैव अणु अर्थात बायोमोलिक्यूल के जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं जो आप सबको बहुत परेशान करते हैं, आज उन सभी स्ट्रक्चर्स को इस क्लास में मक्खन करेंगे। 90% तक चैप्टर जो है ना वो स्ट्रक्चर में ही बच्चों को फंसाता है और ये LECTURE देखने के बाद आपके सारे स्ट्रक्चर्स जो जैव अणु के हैं, बायोमोलिक्यूल के हैं, वो एकदम मक्खन हो जाएंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। एक बार क्लास को शुरू करने से पहले आप लोग कमेंट सेक्शन में हैशटैग जिद कर जो है वो जरूर लिख दीजिएगा, क्योंकि बेटा एक बड़े लक्ष्य को हासिल करने के लिए हमारे अंदर बहुत ज्यादा ना एक जुनून होना चाहिए, और जो जुनून है प्यारे बच्चों वो जिद से आता है, और जो जिद है उसे तो हमें अपने अंदर से पैदा करना पड़ता है। इसलिए आपको बार बार याद दिलाया जाता है, जो स्लोगन है एएसएल का, हैशटैग जिद कर, ये आपको कमेंट सेक्शन में फटाफट से लिख देना है। फिर हम आज के इस क्लास को मैं से मक्खन करना शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, <clears throat> आपको अगर कोई भी समस्या है एएसएल के ऊपर, कभी भी Batch लेना है, कोई भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो, या Batch आपने ले रखा है, आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा हो, तो आपको इन नंबर के ऊपर call कर लेना है। ये नंबर आपकी सेवा में हाजिर रहते हैं हमेशा, सोमवार से लेकर शनिवार तक, सुबह आपके 10 बजे से रात को 9 बजे तक, और संडे को आपके 10 बजे से 6 बजे तक। चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, क्लास को बहुत इंटरेस्टिंग बनाते हुए चलूंगा, जितना जल्दी आपके समझ में आएगा उतना जल्दी हम Free होंगे, हमें सारे स्ट्रक्चर्स देखने। इससे पहले आपको थोड़ा सा थ्योरी का आइडिया देता हूं। बायोमोलिक्यूल या जैव अणु आखिर कहते किसको है, तो हेडिंग लगाएं बायोमोलिक्यूल। बायोमोलिक्यूल अर्थात जैव अणु, बायोमोलिक्यूल जैव अणु। चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्रिक से बताऊंगा, सारे स्ट्रक्चर वगैरह ऐसे हो जाएंगे आपसे। सबसे मोटा मोटा बात यह है, सबसे मोटा मोटा बात यह है कि जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग लेने वाले, जैव रासायनिक क्रियाओं में लिखो, जैव रासायनिक क्रियाओं में, जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग लेने वाले, जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग लेने वाले जैव रासायनिक क्रियाओं में, जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग लेने वाले जटिल अणुओं को, जटिल अणुओं को जैव अणु कहते हैं। जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग लेने वाले जटिल अणुओं को, जटिल अणुओं को भाग लेने वाले जटिल अणुओं को जैव अणु कहते हैं। जटिल अणुओं को जैव अणु, जटिल अणुओं को जैव अणु कहते हैं। मतलब जो जीवन है, जहां पे जीवन है, इंसान हो गया, आपके बहुत सारे जानवर हो गए, उन सबके शरीर के अंदर जो केमिस्ट्री चलती है, जो अणु काम में आते हैं, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च, नाम सुना होगा आपने, इन सब का अध्ययन हम इस चैप्टर में करेंगे। मतलब जैव रासायनिक क्रियाएं, जैव रासायनिक क्रियाओं का मतलब है वो क्रियाएं जो एक जीवित शरीर के अंदर होती हैं। आप भी खाना खाते हो, आप पिज्जा, बर्गर, आस्ता पास्ता चास्ता मास्ता कास्ता जो भी खाते हो वो आपके पेट में जाता है। पेट क्या करता है, उसको काट काट के काट काट के लास्ट में काम की चीज को बनाता है, काम की चीज को निकालता है, उसके बाद जो फालतू वेस्ट है उसको शरीर से बाहर भेज देता है। होता है ये, ये क्या है? ये जैव रासायनिक क्रिया है। मतलब ये ऐसी केमिस्ट्री है जो इंसानी शरीर के अंदर चल रही है। ओके, ये ऐसी केमिस्ट्री है जो इंसानी शरीर के कहाँ चल रही है बेटा? इंसानी शरीर के अंदर चल रही है। अब जैव रासायनिक क्रियाओं में जो भी जटिल अणु भाग लेते हैं उन जटिल अणुओं को अपन क्या बोलते हैं? जैव अणु। अब नाम में आ रहा है जटिल, मतलब इनकी केमिस्ट्री आसान तो नहीं होगी, स्ट्रक्चर आसान तो नहीं होंगे, थोड़ा देखने में भयानक लग सकते हैं, पर आप ashish sir से पढ़ रहे हो तो आज मैं सारे स्ट्रक्चर्स आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा। तो पहली बात समझ में आ गई। दूसरी बात है, अब इसमें उदाहरण कौन कौन से, ऐसे जटिल अणुओं के उदाहरण क्या है? तो ऐसे जटिल अणुओं के उदाहरण देखिए कौन कौन से हैं। ऐसे जटिल अणुओं के उदाहरण हैं आपके सामने, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन आदि। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन आदि। अब आज की इस क्लास में बेसिकली आप जिसके स्ट्रक्चर्स और जिसके बारे में बात करोगे वो मोटे-मोटे तौर पे आपके carbohydrates ही हैं। तो आज की क्लास में आप डिटेल में किसके बारे में पढ़ने वाले हो? आज की क्लास में डिटेल में जो स्ट्रक्चर्स वगैरह हैं वो आप किसके देखने वाले हो? कार्बोहाइड्रेट के देखने वाले हो। तो चलिए फिर आज की क्लास को मक्खन करना शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, इसको अंग्रेजी में ऐसे लिखेंगे कार्बोहाइड्रेट। एक्चुअल में कार्बोहाइड्रेट जो नाम आया है ना, वो इसकी ओल्ड डेफिनेशन से निकल करके आया है। कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं? आज इतनी ठंड है कि हाथ चलाना भी भारी पड़ रहा है, बहुत ठंड है यार आज यहाँ पे भी। कल हमारे यहाँ टेम्परेचर जो है वो भाई साहब पहुँच गया था चार डिग्री, चार पाँच डिग्री के आसपास। भयंकर ही ठंड है। गर्म पानी पियो वो जिंदा रहो वाली बात है। हाँ <clears throat> carbohydrate, मेथी के पराठे खाओ मस्त, सर्दियों में तो <clears throat> मेथी मूली है ना, गाजर का हलवा खाओ। नहीं खाने की बात तो चलेगी आज की क्लास में, क्योंकि पढ़ी हम कार्बोहाइड्रेट रहे हैं। <laughs> चलो साहब शुरू करें। तो कार्बोहाइड्रेट की आपके सामने एक है पुरानी परिभाषा, ध्यान से देखना। कार्बोहाइड्रेट की आपके सामने क्या है? कार्बोहाइड्रेट की आपके सामने एक है पुरानी परिभाषा। पुरानी परिभाषा बिल्कुल इसके नाम के अंदर छुपी हुई है। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का मतलब हाइड्रेट ऑफ कार्बन। कार्बोहाइड्रेट का मतलब क्या हो गया? हाइड्रेट ऑफ कार्बन। तो कार्बन के हाइड्रेट, कार्बन के हाइड्रेट मतलब कार्बन और पानी के यौगिक, मतलब जिनको अपन ऐसे लिख सकें C X H two O Y के रूप में लिख सकें। तो पहले ओल्ड डेफिनेशन ये थी, ओल्ड डेफिनेशन ये थी कि जिस भी यौगिक को आप C X H two O Y के रूप में लिख सकते हैं, जिस भी यौगिक को आप C X H two O Y के रूप में लिख सकते हैं, वो आपके लिए क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। ऐसा कोई भी यौगिक, ऐसा कोई भी यौगिक, ऐसा कोई भी यौगिक जिसको आप C X H two O Y के रूप में लिख सकते हैं, वो आपके लिए क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। वो आपके लिए क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। अब ध्यान से देखना, ये डेफिनेशन, ये जो पुरानी डेफिनेशन है, ये पुरानी डेफिनेशन फेल हो गई। अब सर ये पुरानी डेफिनेशन फेल क्यों हुई, इसके पीछे क्या कारण था? तो पुरानी डेफिनेशन फेल इसलिए हो गई प्यारे बच्चों, पुरानी डेफिनेशन फेल इसलिए हो गई क्योंकि कुछ, ध्यान सुनना, कुछ जैसे ग्लूकोज को देखो, पहले एग्जांपल समझा दूं इसका। जैसे आपको पता है ग्लूकोज एक कार्बोहाइड्रेट है, तो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, उसको ऐसे लिख सकते हैं ना अपन, C six H two O six ऐसे लिख सकते हैं। तो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, जिसको आप इस रूप में लिख सकते हो C six H two O six, मतलब C X H two O Y के रूप में इसको लिखा जा सकता है। इसीलिए प्यारे बच्चों मैं ये कह रहा था कि ये जो है कार्बन के हाइड्रेट होते हैं, इनको ऐसे लिखा जा सकता है। पर ये डेफिनेशन फेल हो गई। ये डेफिनेशन फेल क्यों हुई? ये इसलिए फेल हुई क्योंकि कुछ यौगिक कुछ यौगिक इस सूत्र का पालन करते हैं, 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 परंतु कार्बोहाइड्रेट नहीं है। तो कुछ यौगिक ऐसे हैं जो इस सूत्र का पालन करते हैं, कुछ यौगिक ऐसे हैं जो इस सूत्र का पालन करते हैं, कुछ यौगिक ऐसे हैं जो इस सूत्र का पालन करते हैं परंतु कार्बोहाइड्रेट नहीं है। जैसे एग्जांपल दूं, एग्जांपल है इसका formic methanal, H C H O. H C H O क्या है आपका? फॉर फॉर्म एल्डिहाइड है ना। एच सी एच ओ क्या है आपका बेटा? फॉर्म एल्डिहाइड। तो अगर आप फॉर्म एल्डिहाइड को लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं, देख लो ना, ऐसे लिख सकते हैं सी एच टू ओ लिख सकते हो ऐसे। तो ये C one H two O one मतलब फॉर्म एल्डिहाइड को आप लिख सकते हो C X H two O Y के रूप में। पर फॉर्म एल्डिहाइड आप सभी जानते हैं एक कार्बोहाइड्रेट नहीं है, इसको हम खाते नहीं है, इससे हमारे शरीर में जैव अणु, ये हमारे शरीर में नहीं जाता है, ये जैव अणु की तरह नहीं लेते हैं अपन इसको, है ना, जैव अणु की तरह अपन ग्लूकोज को लेते हैं। ओके, तो पहले तो आपको बायो जैव अणु की मोटी मोटी डेफिनेशन पता होनी चाहिए जो जैव रासायनिक क्रियाओं में भाग ले रहा है। इसका एक एग्जाम्पल है कार्बोहाइड्रेट। तो एच सी एच ओ भले ही इस फॉर्मूले को फॉलो कर रहा हो पर उसको खाते तो नहीं है अपन, इसका मतलब ये एक कार्बोहाइड्रेट नहीं है। तो एक तो दिक्कत ये है। दूसरा, कुछ ऐसे भी यौगिक हैं, कुछ ऐसे यौगिक भी हैं, कुछ ऐसे यौगिक भी हैं, कुछ ऐसे यौगिक भी हैं जो कार्बोहाइड्रेट है पर इस फॉर्मूले को फॉलो नहीं करते। जो कार्बोहाइड्रेट हैं, कुछ ऐसे यौगिक भी हैं जो कार्बोहाइड्रेट है, जो कार्बोहाइड्रेट है परंतु परंतु इस सूत्र का पालन नहीं करते। कार्बोहाइड्रेट है परंतु परंतु इस सूत्र का पालन, परंतु इस सूत्र का पालन नहीं करते। मतलब कार्बोहाइड्रेट तो है दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट तो है, पर इस सूत्र का पालन जो है वो नहीं करते। Example rhamnose, C six H twelve O five, बना के देख लो, नहीं बनेगा। यह है रेमनोस एग्जाम्पल के तौर पे। तो मतलब ये जो ओल्ड डेफिनेशन है ये तो बहुत घटिया है। ये ओल्ड डेफिनेशन कहती है कि कार्बन के हाइड्रेट, मतलब जो इस फॉर्मूले को फॉलो कर रहा है वो आपका कार्बोहाइड्रेट है। पर हमने देखा इस फॉर्मूले को फॉलो करने वाले कुछ लोग ऐसे हैं जो कार्बोहाइड्रेट नहीं है, और कुछ कार्बोहाइड्रेट भी ऐसे हैं जो इस फॉर्मूले को फॉलो नहीं करते। मतलब पुरानी डेफिनेशन की उड़ गई ध से धज्जियां, ध से धज्जियां, और अब अपन आएंगे इसकी आधुनिक परिभाषा के ऊपर। यहां तक तो मक्खन है एकदम, कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं, समस्या नहीं। चलो आधुनिक परिभाषा क्या है इसकी, देखो ध्यान से। अब आते हैं अपन इसकी आधुनिक परिभाषा के ऊपर। इसकी आधुनिक परिभाषा है कि जो आपके कार्बोहाइड्रेट है वो कार्बोहाइड्रेट होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, वो होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, वो होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन। मतलब आपके कार्बोहाइड्रेट या तो होते हैं बेटा, कार्बोहाइड्रेट या तो होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, या तो होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, या होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, या तो होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन। मतलब बहुत सारे कार्बन होंगे, एक होगा आपके पास एल्डिहाइड और कुछ कुछ इसके अंदर OH समूह भी लगे हुए होंगे। एग्जाम्पल के तौर पे देख दिया मैंने ऐसे आपको ना, इसमें एल्डिहाइड समूह होगा, देख लो आप, है एल्डिहाइड समूह, इसमें एल्डिहाइड समूह होगा और इसमें OH भी होगा। तो OH होता है हाइड्रोक्सी, तो पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉली मतलब काफी सारे, काफी सारे OH होंगे और एल्डिहाइड समूह भी हो सकता है। तो ये एग्जांपल हो गया पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड, ये कार्बोहाइड्रेट में आपको देखने को मिलेगा। या फिर पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन इस प्रकार से, ये हो गया आपका कीटोन और इससे OH भी कनेक्टेड रहेंगे, OH भी इसके साथ कनेक्टेड रहेंगे इस प्रकार से।
ठीक है ना, बहुत कुछ कनेक्शंस होंगे अभी आप देखोगे। मतलब मोटे मोटे तौर पे इसमें आपके पास कीटोन समूह हो गया, ये तो हो गया आपके पास एल्डिहाइड, OH आपका क्या हो गया, OH आपका हो गया हाइड्रोक्सी, है ना, ये आपका हो गया कीटोन और ये आपका हो गया हाइड्रोक्सी। तो मतलब कार्बोहाइड्रेट में अपन को क्या देखने को मिलेगा, खूब सारे तो OH और उसके साथ में या तो एल्डिहाइड समूह या उसके साथ में कीटोन समूह। ओके, सही है बेटा, बोलो कोई दिक्कत परेशानी किसी प्रकार की नहीं है? मजा आ रहा है एकदम बढ़िया है, बस मजा मक्खन हो गया। चलो, तो ये आपकी नई वाली डेफिनेशन है। अब एक एक करके अपन बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट का अध्ययन जो है वो करने वाले हैं। हम बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट का अध्ययन जो है एक एक करके शुरू करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। अब आपको बहुत सारे, बहुत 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 सारे जो कार्बोहाइड्रेट है उनके स्ट्रक्चर वगैरह मैं सिखाऊंगा। तो यहां से पेन और पेपर लेकर के बैठना है, मेरे साथ साथ कॉपी में बनाते हुए चलना है। अगर आप कॉपी में बनाते हुए नहीं चलेंगे तो आपको दिक्कत होगी। तो यहां से पेन पेपर लेकर के बैठे और पेन पेपर लेकर के मेरे साथ साथ बनाते हुए चलें। ओके, शुरू करें। हैशटैग मक्खन, यहां तक, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक हैशटैग मक्खन परफेक्ट समझ में आया यहां तक। तो ये थोड़ा सा डेफिनेशन वाला पार्ट हो गया, तो यहां तक तो हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन, तो यहां तक तो हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन। चलिए शुरू करें दोस्त, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम आपको मिलवाते हैं उससे जिसको खाने के बाद आपको बहुत जरूरत पड़ती है, यही है जो आपको दिन भर शक्ति देता है, ग्लूकोज। आ जाओ बेटा, तुम्हारी जरूरत है यहाँ पे अब। तो ग्लूकोज क्या चीज है? ग्लूकोज वो है जिसको खाने के बाद आपको श से शक्ति मिलती है। और जब भी इंसान को थकावट होती है, भाई ग्लूकोज घोल के पी लो, ग्लूकोज घोल के पी लो, ये वो ग्लूकोज चीज है। ग्लूकोज हमारी सेल को काम करने के लिए आवश्यक, बहुत आवश्यक होता है। इसका फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. अब इसके स्ट्रक्चर पे आते हैं, कैसे होगा, C six H twelve O six. शुरू करें। अब जो चीज मैं आपको कैप्सूल की तरह दूंगा उसको ध्यान से सुनना। छह कार्बन एक लाइन से बना लो पहले तो, खट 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 बनाओ कॉपी में, चलो मेरे साथ साथ। एक दो तीन चार पांच छह। सबसे पहले छह कार्बन एक लाइन से बना लो। अब यहां से जो बच्चा इस वीडियो को देख रहा है, जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है, जो पढ़ रहा है, अगर वो चाहता है उसे पूरा टॉपिक समझ में आए और यहां से जितने भी स्ट्रक्चर मैं बनवाऊंगा वो सारे स्ट्रक्चर उससे बने, तो उसे एक काम करना पड़ेगा, कॉपी में मेरे साथ साथ बनाना पड़ेगा। तो कॉपी लेकर के बैठो, मेरे साथ साथ बनाओ, ड्रॉ करो, शुरू करो। छह कार्बन ग्लूकोज का स्ट्रक्चर सिखा रहा हूं, ये स्ट्रक्चर ही नहीं आते इस चैप्टर में, बाकी सब तो आसान है, थ्योरी तो रटने की है, वो मुश्किल नहीं है। स्ट्रक्चर में केमिस्ट्री लगती है।
छह के छह कार्बन बनाओ लाइन से, बना दिए, ठीक है। सभी कार्बन को सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट कर दो, कर दिया। अब मेरा आपको कहना है कि ये पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, कौन? ग्लूकोज। ग्लूकोज आपका पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, मतलब ग्लूकोज जो है वो आपका पॉलीहाइड्रोक्सी, ग्लूकोज जो है वो आपका पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है। सही लिख रहा हूँ क्या मैं? हम्म, लिख तो सही रहे हो सर आप, मजा आ जाएगा। Polyhydroxy aldehyde, perfect. एल्डिहाइड का मतलब क्या होता है? एल्डिहाइड का मतलब होता है CHO। क्या एल्डिहाइड बीच में कहीं पे आ सकता है? नहीं सर, एल्डिहाइड बिल्कुल कोने में आता है। तो एक काम करते हैं, फर्स्ट वाले के ऊपर एल्डिहाइड बना देते हैं येलो, परफेक्ट है। तो फर्स्ट वाले के ऊपर एल्डिहाइड बना दिया, जिस पे एल्डिहाइड बनाना उसकी नंबरिंग भी कर दो, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स्थ है। यहां तक का काम हो गया। चलो अब इसका स्ट्रक्चर बनाने के लिए मैं आपको ए एस के सी दे रहा हूं, आशीष सर का एक कैप्सूल दे रहा हूं, ध्यान से सुन लेना उस कैप्सूल को। वो कैप्सूल है OH हमेशा राइट में होगा केवल C3 को छोड़कर। तो सबसे पहला काम तुमने क्या किया, छह कार्बन बना लिए, पहले वाले पे एल्डिहाइड लगा दिया। एक काम और कर लो, लास्ट वाले पे CH2OH लगा के छोड़ दो, खत्म। तो पहले वाले पे एल्डिहाइड लगा दो, लगाओ कॉपी में लगाओ अभी, और लास्ट वाले पे, लास्ट वाले पे, लास्ट वाले पे CH2OH बना करके छोड़ दो, कर दिया, ठीक है। अब मैंने एक चीज लिखी है कि OH हमेशा राइट में होगा केवल C3 को छोड़ के, मतलब थर्ड कार्बन को छोड़ के। तो तीसरे कार्बन को छोड़ के हर कार्बन के ऊपर OH राइट में बना दो, ये लो। केवल तीसरे कार्बन को छोड़ करके OH हमेशा राइट में बना दो, बस तीसरे में OH बना दो लेफ्ट में, हो गया। अब यहां OH आ गया तो क्या आएगा H, OH आ गया तो क्या आएगा H, OH आ गया तो क्या आएगा H, OH आएगा तो क्या आ गया H। बस ये बन गया आपका ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। सबसे पहले छह कार्बन सीधे, पहले कार्बन पे एल्डिहाइड, लास्ट वाले पे CH2OH, और थर्ड कार्बन को छोड़कर के बाकी सब में OH राइट हैंड साइड में आएगा। खत्म। कंग्रेचुलेशन, सेलिब्रेशन, हमको आ गया है कंसेप्ट करना।
आ गया कि नहीं आ गया? परफेक्ट। चलो अब एक रिएक्शन तुमको याद है क्या? एल्डिहाइड और कीटोन की रिएक्शन हम अगर अल्कोहल से कराते हैं तो आपको पता है क्या होता है? या किसी को याद है? मैं याद दिलाता हूं, पढ़ा है आपने। कार्बोनिल समूह होता है पार्शियल पॉजिटिव, अल्कोहल होता है पार्शियल, OH होता है, O होता है पार्शियल नेगेटिव। यहां से ब्रेक होता है, ये माइनस ये प्लस, ये जाके अटैक करता है इस कार्बन पे, ये बॉन्ड ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो जाता है, ऐसा हो जाता है। तो ये जो ओ आर डैश है ये जाकर के कार्बन पे लग जाता है और यहां बन जाता है ओ नेगेटिव, और इस ओ नेगेटिव के ऊपर ये एच जाके जुड़ जाएगा। तो ऐसा कुछ बनता है। आराम से इस रिएक्शन को देख करके याद करो ये रिएक्शन कैसे होगी। देखो वापस बताऊं, जैसे ये सी डबल बॉन्ड ओ है, आर डैश ओ एस से कराओगे तो ये माइनस ये प्लस, आपको पता है ये पार्शियल पॉजिटिव होता है, ये पार्शियल नेगेटिव होता है, तो ये जाके इसके ऊपर अटैक करता है, पांच बॉन्ड हो नहीं सकते, ऊपर शिफ्ट हो जाता है। बनाया था हमने ऐसी रिएक्शन एल्डिहाइड कीटोन में सीखी थी। ओ पे आ जाता है नेगेटिव, इस पे आ जाता है ओ आर डैश। अब इसका जो साथी है एच प्लस, वो बाद में अटैक करता है, ये बन जाता है C O H O R dash. हो गया, अब तो आ गया, अब तो आ गया। चलो अब अगर आप ध्यान से एक चीज देखें, ध्यान से देखना भैया, ध्यान से, बहुत ध्यान से, तो एल्डिहाइड समूह तो यहां पे भी है और अल्कोहल तो खूब सारे हैं। बस हमें यह पता होना चाहिए कि कौन से एल्डिहाइड तो हमारे पास एक ही है, मतलब सी डबल बॉन्ड हो तो हमारे पास एक ही है, अल्कोहल हमारे पास खूब सारे हैं, तो यहां पे अंदर ही रिएक्शन हो जाएगी, इसी यौगिक में रिएक्शन होगी, पर हमें पता होना चाहिए कौन सा अल्कोहल किस एल्डिहाइड के साथ रिएक्शन करेगा। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा प्रैक्टिकल अप्रोच में जाना पड़ता है। तो प्रैक्टिकली ये पता चला, प्रैक्टिकली ये पता चला कि यहां पर C1 और C5, C1 और C5 आपस में अभिक्रिया करते हैं। लिख के रख लो, ये बहुत काम आता है। ये कैप्सूल नंबर टू है, आप इसको कह सकते हो कि यहां पे अभिक्रिया कौन करता है, C1 and C5, इनकी आपस में अभिक्रिया होगी। करवाऊं अभिक्रिया, ध्यान से देखना होगा क्या, होता क्या है।
ऑक्सीजन के साथ जो कार्बन है वो ऑक्सीजन के थ्रू किससे कनेक्ट होता है? एल्डिहाइड के कार्बन से। ध्यान से देखना। तो ये पाँचवें नंबर का जो कार्बन है, ये पाँचवें नंबर का जो कार्बन है, ये इस ऑक्सीजन के थ्रू किससे कनेक्ट होगा? इस कार्बन से। क्या मैं गलत बोल रहा हूं? आराम से चेक करो, सब कुछ तुम्हारी आंखों के सामने, धोखे वाली कोई बात है ही नहीं कि ये कार्बन अभिक्रिया करेगा मेरे दोस्त तो R O H, R O H, या ऐसे बोल सकते हो R dash O H, R dash O H, तो ओ जाके जुड़ता है कार्बन से। तो ये जो ओ है, ये ओ आके जुड़ेगा इस कार्बन से, ठीक है। ये जो हाइड्रोजन है ये किसके पास चली जाएगी? इस ऑक्सीजन के पास। यही होता है, ये जो हाइड्रोजन है कहां चली जाती है? इस ऑक्सीजन के पास। तो अब इससे अपन कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, कैसे कनेक्ट होगा, ध्यान से देखना, कनेक्शन को समझने की कोशिश करना। यहां OH था, अब मैं कनेक्ट करूंगा सीधा, ध्यान से देखना कैसे कनेक्ट होगा। यह है आपका फर्स्ट वाला कार्बन, बना दो इसको, ये फर्स्ट कार्बन है आपका, ये फर्स्ट कार्बन है। ये वाला कार्बन ऑक्सीजन के थ्रू फर्स्ट कार्बन से कनेक्ट हो गया, ये वाला कार्बन ऑक्सीजन के थ्रू फर्स्ट कार्बन से कनेक्ट हो गया। और आप चाहो तो इस कनेक्शन को ऐसे दिखा सकते हो, ये लो। तो ये वाला कार्बन ऑक्सीजन के थ्रू, ये वाला कार्बन छह में से नहीं जाएगा, फाइव में से जाएगा, प्रैक्टिकली पता चलता है। तो ये वाला कार्बन ऑक्सीजन के थ्रू किससे कनेक्ट हो गया? इस कार्बन से। अब इस कार्बन के पास दो लोग हैं, एक H है और एक O है। ये जो H है और ये जो O है, इस O के पास कौन चला जाएगा? ये वाला H। तो अब इस कार्बन के पास क्या हो गया? अब इस कार्बन के पास एक OH हो गया और एक H हो गया। तो इस कार्बन के पास अब एक OH हो गया और एक H हो गया। आराम से देखें, आराम से समझें। बस ये जिसके एक बार में समझ में आ गया भाई साहब वो खेल कर लेगा। ये जिसके एक बार समझ में आ गया वो खेल कर लेगा। ये जिसके एक बार समझ में आ गया वो खेल कर लेगा। वो अटकने वाला नहीं है फिर।
वो अटकने वाला नहीं है, खेल कर लेगा, हो जाएगा उससे, यूं करेगा वो सवाल ऐसे। वापस देखो, वापस ये आपके पास था C double bond O, O जाके कनेक्ट होता है कार्बन से, ओ आर, तो ये ओ आर, ये ओ जाके कनेक्ट होगा इस कार्बन से, ये चला जाता है इस ओ के पास, तो फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन ओ से कनेक्ट हो गए, फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन ओ से कनेक्ट हो गए। अब इस कार्बन के पास एक एच था, एक ओ था, ओ के ऊपर आ गया ये वाला एच, ये वाला H, double tick double tick connect हो गए। यहां एच आ गया तो इस कार्बन के पास दो लोग हो गए, एक OH हो गया और एक एच हो गया। अब बेटा इसमें ऐसा भी तो हो सकता है ना, ये भी बन सकता है, साथ में एक और चीज हो सकती है, देखना अभी, ये भी तो हो सकता है, ओहो ये भी तो हो सकता है कि OH राइट की जगह लेफ्ट में हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि ये OH लेफ्ट में हो, ये OH राइट में हो। वैसे भी यहां पे राइट लेफ्ट का बहुत लफड़ा रहता है, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं सिंपल ग्लूकोज। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं सिंपल ग्लूकोज। ऐसा बन गया तो इसको बोलते हैं, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, इसको बोलते हैं अल्फा डी ग्लूकोज, अगर OH राइट में है तो। और यही OH लेफ्ट में लगा दिया तो इसको बोलते हैं beta D glucose. Please try to understand, सारा खेल स्ट्रक्चर्स का है और मैं आपको बहुत प्यार से पढ़ा रहा हूं, बहुत प्यार से। आ गया ना? कॉपी में बनाओगे तो आएगा बेटा। सबसे पहले छह डंडियां खींच दो, पहले वाले पे एल्डिहाइड, लास्ट वाले पे अल्कोहल, तीसरे वाले में OH लेफ्ट में होगा, बाकी सब में OH राइट में। पहले और पांचवें को कनेक्ट करो, ऑक्सीजन के थ्रू कनेक्ट हो जाएंगे, इसका H इसके पास चला जाएगा। अभी OH अगर राइट में है तो अल्फा डी ग्लूकोज, और ये OH लेफ्ट में है तो बीटा डी ग्लूकोज। इस प्रकार से कनेक्ट होते हुए चलना है। ओके, देखिए आराम से, आराम से देखो, आ गया। अब एक चीज होती है पायरेन, पायरेन इसको कहते हैं, इस रचना को पायरेन कहते हैं। तो इससे इंस्पायर होकर के एक साइंटिस्ट लोगों ने इस स्ट्रक्चर को दिखाने का एक और तरीका बनाया, इस स्ट्रक्चर को भी दिखाने का एक और तरीका बनाया। तो साइंटिस्ट लोगों ने इंस्पायर होकर के इन दोनों स्ट्रक्चर्स को दिखाने का एक और तरीका बनाया। अब उस तरीके पे आते हैं। उसके लिए पहले मैं इसको एज इट इज जो है कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, और ये रिएक्शन तो आपको आ गई है, इस रिएक्शन को यहाँ से हटा देते हैं।
इनको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, जगह चाहिए बेटा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, डी का मतलब क्या हो, तुम दिमाग मत लगाओ, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लीवो रोटेटरी इस टाइप का कुछ होता है, अभी दिमाग मत लगाओ उतना। स्ट्रक्चर देखो, अभी केवल स्ट्रक्चर पढ़ा रहा हूं मैं अभी आपको। इन दोनों को बनाने का एक और तरीका है, ऐसे भी बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। शुरू करें। अब एक बात बताओ, ऑक्सीजन के थ्रू कौन जुड़ा हुआ है, पहला और पांचवा। तो ऑक्सीजन के थ्रू जो जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन के थ्रू कौन जुड़ा हुआ है, पहला और पांचवा। तो फर्स्ट यहां से शुरुआत करेंगे, फर्स्ट की शुरुआत यहां से करेंगे। ये फर्स्ट कार्बन होगा, ये सेकंड कार्बन को शो कर रहा है, ये थर्ड कार्बन को शो कर रहा है, ये फोर्थ कार्बन को शो कर रहा है और ये फिफ्थ कार्बन को शो कर रहा है। और फिफ्थ और फर्स्ट ऑक्सीजन के थ्रू कनेक्टेड है, जैसा कि यहां पे दिख भी रहा है, ठीक है। अब जब आप इससे ये बनाओगे, अब जब आप इससे ये बनाओगे तो जो राइट हैंड साइड में है उसको नीचे लिखना है। कैप्सूल, कैप्सूल चाहिए होगा, बिना कैप्सूल नहीं कर पाएंगे सर, कैप्सूल चाहिए, कैप्सूल चाहिए। जो राइट में है उसे नीचे लिखो। राइट में कौन है, OH, लेफ्ट में कौन है, H। तो हम ऐसे दिखाएंगे, ये फर्स्ट कार्बन है, OH नीचे H ऊपर, तो OH राइट में है नीचे, H left में है ऊपर, OH राइट में है, H left में है, H right में, OH लेफ्ट में है, तो H नीचे OH ऊपर। समझ रहे हो अब तो? OH जो राइट में है वो नीचे आएगा, H ऊपर। लास्ट में कुछ नहीं है, लास्ट में सिंपल यहाँ पे H और यहाँ पे CH2 है। लास्ट में दिमाग नहीं लगाना है, लास्ट में बाहर की तरफ निकालते हुए CH2O को दिखा देना है। ये हो गया आपका सिक्स्थ कार्बन। तो इस संरचना से ये संरचना बन जाती है। इस संरचना को कहते हैं हावर्थ संरचना।
ये हावर्थ भाई साहब ने बताई थी। तो ये अल्फा डी ग्लूकोज की क्या है, हावर्थ संरचना है। इसको अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज भी कहते हैं, इसको अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये संरचना थोड़ी थोड़ी किससे मिलती है, पायरेन से मिलती है, तो उससे इंस्पायर होकर के इसको बनाया गया है। सबसे पहले ये आना चाहिए, फिर वन और फाइव को कैसे कनेक्ट किया वो आना चाहिए, फिर ये आना चाहिए साहब की इससे ये बनाने के लिए आपको जो राइट में है वो नीचे, जो लेफ्ट में है वो ऊपर आएगा। बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलिए इधर आते हैं, इसको आप खुद बना के देखो, खुद ट्राई करो, होगा आपसे। जब मैंने बोला होगा तो होगा। मेहनत मांगता है, हर चीज़ मेहनत मांगती है। गधों की तरह बैठे रहोगे, मेहनत नहीं करोगे तो कुछ नहीं होगा जीवन में कभी भी। मेहनत करने वालों के साथ कभी दिक्कत नहीं होती। तो वन टू, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन, ये होगा फिफ्थ कार्बन। शुरू करें। फर्स्ट कार्बन पे एच नीचे है, ओ एच लेफ्ट में। सेकंड कार्बन पे ओ एच राइट में है, ओ एच नीचे आएगा, एच ऊपर आएगा। थर्ड कार्बन में एच नीचे है, ओ एच ऊपर आएगा। फोर्थ वाले में ओ एच नीचे है, एच ऊपर। लास्ट में कुछ नहीं करना, लास्ट में बाहर की तरफ सी एच टू ओ एच है। ये लो, फिफ्थ और फर्स्ट कनेक्टेड है, हो गया। ये है बीटा डी ग्लूकोपाइनरोज। ये ये जो ये हावर्थ संरचना है, ये भी हावर्थ संरचना है, है ना, ये भी कुछ नहीं है, ये भी हावर्थ संरचना ही है। ये भी आपकी यू कैन से कि ये भी आपकी क्या है, हावर्थ संरचना ही है। इसका नाम है बीटा डी ग्लूकोपाइनरोज। मैं आपको स्ट्रक्चर सिखाने आया हूं बस आज, जैसे ही वैसे ही है, हो गया। ग्लूकोज की सारी संरचनाएं आ गई। एग्जाम में पूछ सकते हैं बेटा, एग्जाम में पूछ सकते हैं, ग्लूकोज की सारी संरचनाएं बनाओ, ठीक है। बढ़े आगे, मस्त, चलें आगे, ओके। अब आता है ग्लूकोज का ही भाई सेम फॉर्मूला, OH और H का अंतर बस, पोलैरिटी का आगे पीछे होने का, आपको मिलेगा गैलेक्टोज। तो अपन सेकंड पढ़ने जा रहे हैं, अब ध्यान से सुनते जाना, प्रैक्टिस करते जाना। सेकंड अपन पढ़ने जा रहे हैं गैलेक्टोज। फॉर्मूला वही C six H twelve O six, same formula, C six H twelve O six, same formula. शुरू करें, फटाफट फटाफट बनाऊंगा अब थोड़ा सा मैं। गैलेक्टोज बनाने के लिए भी करना वही है, छह कार्बन एक लाइन से लगा दो, एक दो तीन चार पाँच छह, सिंगल बॉन्ड से कनेक्ट कर दो, कर दिया। पहले वाले पे एल्डिहाइड, लास्ट वाले पे C H two O H. Numbering करके छोड़ दो, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। अब यहां पे आशीष का कैप्सूल सुनो, कार्बन तीन और कार्बन चार को छोड़कर OH राइट में, मतलब तीन और चार को छोड़ दो। अभी आपने ग्लूकोज के लिए क्या किया था? ग्लूकोज के लिए आपने तीन नंबर को छोड़ा था, बस तीन को छोड़ के बाकी सब में राइट था। गैलेक्टोज में तीन और चार को छोड़ के बाकी सब में राइट है, तो बाकी सब में राइट में लगा दो, मतलब इसमें भी राइट में लगा दो, इसमें भी राइट में लगा दो। बस किसको छोड़ना है? तीन और चार को, मतलब तीन और चार में कहां होगा? लेफ्ट में होगा। तीन और चार में कहां होगा? लेफ्ट में होगा। अब OH लग गया, H लगा दो, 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 बन गया, खत्म। इसमें भी जो रिएक्शन होती है ये वाली, ये वाली, ये फर्स्ट, ये वाली जो रिएक्शन होती है इसमें भी फर्स्ट और फिफ्थ के बीच में ही होती है। तो यहां भी जो रिएक्शन हो रही है वो किसके बीच में हो रही है? फर्स्ट एंड फिफ्थ के बीच में ही हो रही है। तो यहां भी रिएक्शन C one and C five के बीच में ही होगी। कैसे होगी? C1 और C5, ये जो ऑक्सीजन है ये ऑक्सीजन जाके कनेक्ट हो जाएगा इस कार्बन से, और ये जो H है ये H चला जाएगा इस ऑक्सीजन के पास। करें कनेक्ट, चलो कनेक्ट करते हैं, चलो कनेक्ट करते हैं, करें कनेक्ट। ये ऑक्सीजन के थ्रू इससे कनेक्ट हो गया, इसकी जो H है वो इसके पास चली गई, तो इसके पास OH भी है और अब H भी है, तो OH राइट हैंड साइड में भी हो सकता है, ये भी संभावना है, और OH लेफ्ट हैंड साइड में भी हो सकता है, ये भी संभावना है। तो इसी की जो दूसरी संभावना है वो ऐसी है कि ये OH और ये H, ये OH लेफ्ट हैंड साइड में आ सकता है और ये H राइट हैंड साइड में आ सकता है। बेटा ये पायरेन के जैसा दिखने वाला है, ये पायरेन नहीं है, ये हम शक्ल कह सकते हो, हम शक्ल हैं ये एक दूसरे के, इसलिए अपन जो है ना इसके नाम के आगे पायरेनोज लगा रहे हैं। पायरेन जैसा नहीं दिख रहा, पायरेन जैसा दिखता है इसीलिए पायरेन नहीं है, पायरेन जैसा दिख रहा है, पायरेन नहीं है। चलो अब इसका बनाते हैं वही अंका पंका चंका स्ट्रक्चर। तो ये क्या है? ये वही अल्फा डी गैलेक्टोज, ये हो गया आपका अल्फा डी गैलेक्टोज और ये आपका हो गया बीटा डी गैलेक्टोज। तो this is alpha D galactose, this is beta D galactose, this is alpha D galactose, this is beta D galactose. मजा आ रहा है? करें कनेक्ट कैसे करेंगे? अब, अब बनाते हैं वो वाला स्ट्रक्चर। अब तुम बुरा नहीं मानो तो मैं डायरेक्ट बना दूं, तुम लोग अगर बुरा नहीं मानो तो मैं डायरेक्ट बना दूं। शुरू करें, चलो। ये फर्स्ट है, तो फर्स्ट के ऊपर OH राइट में, H लेफ्ट में, तो OH नीचे H ऊपर। सेकंड वाले में OH राइट में, थर्ड वाले में H राइट में, फोर्थ वाले में H राइट में, फिफ्थ वाले में, फिफ्थ वाले में कुछ नहीं करना, सिंपल हो, ऐसे होगा, H इधर, CH2OH इधर, खत्म। तो 4 5 6 ऐसे हो गया। ठीक है, ये इसकी संरचना हो गई। बस कर लोगे अब तो। अब इसको बना के देखते हैं, इसको बनाएंगे कैसे बनाएंगे ध्यान से देखना। फर्स्ट में H नीचे OH ऊपर, सेकंड में OH नीचे H इधर, OH नीचे H इधर, थर्ड इसमें और इसमें कोई फर्क नहीं आएगा, बस यहाँ और यहाँ फर्क आएगा। थर्ड में H नीचे OH ऊपर, फोर्थ वाले के लिए H नीचे, इधर कुछ नहीं, इधर सिंपल H CH2OH, तो ये हो गया 4 5 6। तो इससे ये बनाना आसान है और इससे भी ये बनाना आसान है। चेक कर लो, H O H, H O H, O H H, O H H, C H two H. बोलो कोई दिक्कत परेशानी नहीं है? कोई दिक्कत परेशानी नहीं है? कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। मजा आ गया। तो ये आपने ग्लूकोज और गैलेक्टोज को सीखा। अब फ्रक्टोज को बनाना सीखते हैं, वो और भी इंटरेस्टिंग है। तो अब सीखते हैं अपन बेटा फ्रक्टोज को बनाना। चलिए फ्रक्टोज को बनाना सीखते हैं। फ्रक्टोज जो है ये पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होता है बेटा, ये पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होता है। मजे की बात बताऊं, इसका फॉर्मूला भी C six H twelve O six ही होता है। शुरू करें बनाना, तरीका सुनो। छह कार्बन लाइन से लगा दो खटाक करके, तो एक दो तीन चार पांच छह। कीटोन बीच में आता है तो ऊपर भी C H two O H, नीचे भी C H two O H. वाह, हाँ सही है, ऊपर भी C H two O H, नीचे भी C H two O H. Numbering कर दो, one two three four five six. Second number पे बना दो कीटोन, सेकंड नंबर पे बना दो कीटोन, सेकंड नंबर पे बना दो कीटोन, सेकंड नंबर पे बना दो कीटोन। और Ashish Sir का कैप्सूल वही जो ग्लूकोज के लिए था, सेम ग्लूकोज वाला कैप्सूल, कि सी थ्री को छोड़ के सब में OH राइट में रखना है। तो थर्ड नंबर को छोड़ दो, OH राइट में रख दो, थर्ड वाले को छोड़ दो, फोर्थ में OH राइट में, फोर्थ में OH राइट में, फिफ्थ में भी OH राइट में, बस थर्ड वाले में लेफ्ट में होगा।
हाँ जी बच्चों करें, अब ध्यान से देखना। तो OH आ गया तो अब आएगा H, OH आ गया तो अब आएगा H, OH आ गया तो अब आएगा H। अब क्या होना है, अब कनेक्शन तो यहाँ पे, अब इसमें कनेक्शन किसके बीच में करना है भाई, ग्रुप तो अल्कोहल कीटोन कुछ भी हो, सॉरी एल्डिहाइड कीटोन कुछ भी हो, कनेक्शन तो होना ही होना है। यहाँ ये कनेक्शन करेगा 5 से, तो यहाँ कनेक्शन होगा C2 और C5 के बीच में। तो यहाँ वो रिएक्शन किसके बीच में होगी, यहाँ वो रिएक्शन होगी C2 और C5 के बीच में, जिसकी हम बात कर रहे थे। कैसे होगी ध्यान से देखना, ऐसे होगी बेटा। अगर कीटोन भी है ना तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, रिएक्शन तो वैसे ही होती है। आर डैश ओ एच होना वही है, ये जाएगा ग्रुप कार्बन के ऊपर और ये वाली ऑक्सीजन जाएगी इस ऑक्स, ये वाली हाइड्रोजन जाएगी इस ऑक्सीजन के ऊपर, तो होना तो वही है। करके दिखाता हूँ। पांचवें कार्बन की जो ऑक्सीजन है ये चली जाएगी इस कार्बन के ऊपर, और ये जो हाइड्रोजन है ये हाइड्रोजन जाएगी इस ऑक्सीजन के ऊपर। चलो कनेक्ट करते हैं, चलो ध्यान से देखना। ऑक्सीजन के थ्रू सेकंड कार्बन से कनेक्टेड, ऑक्सीजन के थ्रू सेकंड कार्बन से कनेक्ट हो गया, ऑक्सीजन के थ्रू सेकंड कार्बन से कनेक्ट हो गया, ये सेकंड कार्बन है। अब सेकंड वाले कार्बन पे दो लोग आ गए, एक तो था सी एच टू ओ एच और एक आ गया यहां से ओ एच। तो सेकंड वाले कार्बन के ऊपर अब दो लोग हैं, एक सी एच टू ओ एच और एक ओ एच। पहले यहां पे ओ एच हुआ करता था और एक एच हुआ करता था। देखो इसके ऊपर पहले एक ओ एच और एक एच हुआ करता था। यहां पे बस इतना सा फर्क है, यहां पे बस इतना सा फर्क है कि एक इसके पास अब है सी एच टू ओ एच और एक है ओ एच। तो ओ एच आ गया राइट में और सी एच टू ओ एच आ गया लेफ्ट में, ऐसे। तो अगर ओ एच राइट में है, एक ऑप्शन ये हो सकता है और एक ऑप्शन क्या हो सकता है बेटा, समझ में आ जाएगा देखते ही। एक ऑप्शन क्या हो सकता है कि ये ओ एच आ जाए, सॉरी ये सी एच टू ओ एच जो है ये आ जाए राइट में, फर्स्ट कार्बन वाला यहां से, ओ एच आपका आ जाए लेफ्ट में। तो ये है आपका अल्फा, अल्फा डी फ्रक्टोज, ये है आपका अल्फा डी फ्रक्टोज और ये आपका है beta D fructose. अब इनकी हावर्थ संरचना जो है ना वो इससे मिलती जुलती होगी, इस इनकी हावर्थ संरचना इससे मिलती जुलती होगी और इसका नाम है फ्यूरेन। तो अभी देखना इनका नाम कैसा आएगा। इसको अपन ऐसा बना लेते हैं, अब कनेक्ट करते हैं। ये जो कार्बन है वो ये रहा, इसके राइट में क्या है OH, और इसके लेफ्ट में क्या है CH2OH। ये लो, ये ऐसे शुरुआत होगी। तो ये फर्स्ट कार्बन आ गया, ये सेकंड कार्बन आ गया। थर्ड कार्बन राइट में क्या है H, कंसेप्ट वही है। लेफ्ट में क्या है OH। फोर्थ कार्बन राइट में क्या है OH, लेफ्ट में क्या है H। फिफ्थ कार्बन ये रहा, फिफ्थ कार्बन में लोड नहीं है, फिफ्थ कार्बन में सिंपल H को नीचे कर देना है, बाहर CH2OH को बिल्कुल बाहर निकाल देना है ऐसे ऊपर की तरफ। ये 1 2 3 4 5 6 ऐसे कार्बन बन जाएगा। ठीक है, हो गया। मैं आज केवल, मैं आज केवल स्ट्रक्चर ही समझाने आया हूं आपको। अब इससे बना के देखते हैं, सेम बनाओ, चलो खुद ट्राई करो, अब तुमसे बनेगा। अरे बनेगा बनेगा, घबराओ मत, सब होता है। ये ओ इससे मिलके बना रहे हैं स्ट्रक्चर। यहाँ शुरू करते हैं। तो इस कार्बन के ऊपर CH2OH राइट में है, तो CH2OH नीचे और ये OH ऊपर, ठीक है। तो ये यहाँ शुरू हो गया 1 2। अब थर्ड कार्बन पे आते हैं, तीसरे कार्बन पे H नीचे है, OH ऊपर है। फोर्थ कार्बन के ऊपर OH राइट में है, H लेफ्ट में है, और फिफ्थ कार्बन के ऊपर, फिफ्थ में लोड ही नहीं है, सिंपल H इधर रखना है, CH2OH इधर रखना है। फिफ्थ वाले को फिफ्थ में लोड मत लिया करो क्योंकि फिफ्थ बाहर है, तो बाहर वाले में वो कंसेप्ट नहीं लगता है, बाहर वाले में लास्ट में चौंच ऊपर की तरफ लेके जानी है, ऐसे बनाना। अब इसमें छह कार्बन है, यहाँ से शुरू हो रहा है 1 2 3 4 5 6 7 6, और इसमें यहाँ से काम, कार्बन की काउंटिंग शुरू हो रही है 1 2 3 4 5 6। ओके, तो ये था आपके पास स्ट्रक्चर सबसे इंपॉर्टेंट वाले। अब बस, अब आसान है। अब जो भी एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बनेंगे वो सब इन्हीं से मिलके बनेंगे। अब जो एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बनेंगे वो इन्हीं से मिलके बनेंगे। अब जो एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बनेंगे वो इन्हीं से मिलके बनेंगे। तो आप लोग एक काम करना, आप लोग थोड़ा सा प्रैक्टिस जो है ना वो इन्हीं की कर लेना। मतलब ये alpha D glucose, beta D glucose, sorry alpha D glucose, alpha D fructose, beta D fructose, आपका alpha D galactose, beta D galactose, और आपका अल्फा डी ग्लूकोज और आपका alpha D beta D glucose, इनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना।
अब अपन जो बनाने स्ट्रक्चर जा रहे हैं वो सारे स्ट्रक्चर अब इन्हीं से मिलकर के बनेंगे, तो आगे के सभी स्ट्रक्चर इन्हीं से मिलकर बनेंगे, तो इसलिए बोल रहा हूँ इनकी प्रैक्टिस काफ़ी अच्छे से कर लेना। अब अपन पढ़ने जा रहे हैं सुक्रोज। अब आपको बहुत मजा आएगा, अब तो बहुत सिंपल सिंपल है। तो सुक्रोज जो है अब ये दो लोगों से मिलके बनता है। किन दो लोगों से मिलके बनता है बताता हूं आपको। सुक्रोज मिलके बनता है alpha D glucose, alpha D glucose और बीटा डी फ्रक्टोज से मिलकर के बनता है, बीटा डी फ्रक्टोज से मिलकर के बनता है। तो अल्फा डी ग्लूकोज बनाओ और बीटा डी फ्रक्टोज बनाओ, फिर देखते हैं कैसे कनेक्ट करेंगे आपस में। तो alpha D glucose, alpha D glucose तो ऐसा बनता है। अब थोड़ा थोड़ा दिमाग में रखना शुरू करो कि फर्स्ट वाले कार्बन पे OH नीचे होगा तभी वो अल्फा है, सेकंड वाले पे भी OH नीचे होगा, इसमें थर्ड वाले के ऊपर H नीचे होता है, OH ऊपर होता है, फोर्थ वाले पे वापस OH नीचे होगा, H ऊपर होगा, यहाँ पे वही आएगा H और लास्ट में CH2OH। ये आपका बन गया अल्फा डी ग्लूकोज। चेक कर लो, H O H, H O H, O H H, H O H, H C H two H. इसको बनाने का तरीका यहाँ सीखा था, यहाँ यहाँ सीखा था अल्फा डी ग्लूकोज, ये रहा सेम यही तो है, इसको उठा के लेके गए हैं। चलो अब आते हैं बीटा डी फ्रक्टोज बनाते हैं। बीटा डी फ्रक्टोज में क्या होता है, फ्रक्टोज तो ऐसा बनता है, फ्रक्टोज साहब ऐसा बनता है, इसमें होता है सेकंड कार्बन। अब बीटा है, बीटा का मतलब हो गया आपका OH लेफ्ट हैंड साइड में था तो राइट हैंड साइड में आ गया CH2OH, OH left hand side में था, यही मतलब होता है बीटा का। उसके बाद ये हो गया फर्स्ट कार्बन, ये हो गया सेकंड कार्बन। थर्ड कार्बन में उल्टा होता ही है, थर्ड कार्बन में OH लेफ्ट में होता है, H राइट में होता है, तो H नीचे आएगा, OH ऊपर आएगा। बाकी उसके बाद में OH नीचे, H ऊपर, लास्ट में H CH2OH। तो ये बनाना सीखना पड़ेगा आपको थोड़ा प्रैक्टिस से। जितनी आप प्रैक्टिस करते चलेंगे, जितना आप दिमाग में रखते चलेंगे, जितना आप लिख लिख के करेंगे, उतना आपसे आराम से हो जाएगा। अब कुछ नहीं करना है हमको, इन दोनों को कनेक्ट करना है। कैसे कनेक्ट करना है हमको? अब इसमें नंबरिंग कैसे होगी, ऐसे होगी ना, one two three four five six. इसमें नंबरिंग कैसे होती है, one two three four five six, one two three four five six. Alpha D glucose का हमको लेना है first carbon, alpha D glucose का हमको लेना है फर्स्ट कार्बन, और बीटा डी फ्रक्टोज का हमको लेना है सेकंड कार्बन, और इनको आपस में कनेक्ट करना है। दैट्स इट। वापस सुन लो, हमको इसको इसका लेना है फर्स्ट कार्बन, इसका लेना है सेकंड कार्बन, और आपस में कनेक्ट करना है। कैसे करोगे सर? कुछ नहीं है, इसका फर्स्ट कार्बन ये रहा और इसका सेकंड कार्बन ये रहा, इसके सेकंड कार्बन पे OH है, इसके पास भी OH है, यहां से पानी बाहर निकाल दो और कुछ नहीं करना, बस पानी बाहर निकल गया, O के थ्रू कनेक्ट कर दो। लेके आते हैं, अभी सिखाते हैं आपको कनेक्शन।
यहां से OH, यहां से OH, ये आपस में कनेक्ट हो गए O के थ्रू, येलो। बस अब ये जो चीज बनी है इस चीज का नाम है सुक्रोज। कितना आसान है। इस बंध को बोलते हैं ग्लाइकोसाइडिक बंध। ये जो बंध बना है इस बंध का नाम है ग्लाइकोसाइडिक बंध। इस बंध का नाम क्या है? ग्लाइकोसाइडिक बंध। प्रैक्टिस से आ जाएगा, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया। कपलिंग रिएक्शन की टाइप हो गया ये, हाँ कह सकते हो आप, ये कुछ कुछ कपलिंग रिएक्शन की तरह है। अब करते हैं माल्टोज को कनेक्ट। चलो अब माल्टोज देखते हैं, माल्टोज क्या होता है। माल्टोज के लिए आपको दो अल्फा डी ग्लूकोज लेने हैं, सिंपल, दोनों अल्फा डी ग्लूकोज लेने हैं। पहला भी अल्फा डी ग्लूकोज और दूसरा भी alpha D glucose. Alpha D glucose बनाने की प्रैक्टिस तो हो गई होगी। अल्फा डी ग्लूकोज का मतलब है ऐसे बनाओ भाई साहब, अल्फा डी ग्लूकोज की प्रैक्टिस तो कर ली होगी अब तक कि अभी भी नहीं करी। अल्फा डी ग्लूकोज में पहले वाले कार्बन के ऊपर OH नीचे और H ऊपर, दूसरे वाले कार्बन में भी OH नीचे H ऊपर, बस तीसरे वाले में H नीचे OH ऊपर, चौथे वाले में भी वही होता है, OH राइट हैंड साइड पे होता है, और लास्ट में तो H यहाँ पे और इधर आ जाएगा CH2OH। तो ये हो गया आपका एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन। अब ये आपका अल्फा डी ग्लूकोज है, सामने वाला भी आपका अल्फा डी ग्लूकोज ही है, दोनों सेम है। इन दोनों को आपस में कनेक्ट करना है। कैसे कनेक्ट करेंगे बताता हूं आपको। करना क्या होगा, सही बनाया है, H O H, H O H, O H H, H O H, O, ठीक है, कुछ नहीं करना है। फर्स्ट और फोर्थ कार्बन को कनेक्ट करना है, C one and C four को कनेक्ट करना है, इन दोनों को मिलाना है, इसमें से भी पानी बाहर निकालना है। कहां से निकालना है? इसका फर्स्ट कार्बन और इसका फोर्थ कार्बन, OH OH यहां से निकलेगा, तो H OH ऐसे पानी बाहर निकल जाएगा और ये आपस में ऐसे कनेक्ट हो जाएंगे।
ग्लाइकोसाइडिक बंध, और ये आपका बन गया माल्टोज। तो अगर स्टार्टिंग के बनाना आ गए, अगर स्टार्टिंग के बनाना आ गए तो इजी हो जाता है, अगर स्टार्टिंग का बनाना आ जाए तो इजी हो जाता है। नेक्स्ट आता है नंबर छह। नंबर छह है लैक्टोज। कौन सा नंबर है भाई? छठा नंबर, नंबर सिक्स है। चलो शुरू करें। ये बनता है बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज के बीच में। चलो बनाना शुरू करें भाई। गैलेक्टोज और ग्लूकोज में तो एक ही फर्क है कि गैलेक्टोज के अंदर नंबर थ्री फोर दोनों पे OH लेफ्ट में होता है और ग्लूकोज में केवल नंबर थ्री पे OH राइट में होता है। बना लेंगे तो दोनों के बनाते हैं। पहले हावर्थ संरचना, बीटा डी गैलेक्टोज है मतलब पहले वाले कार्बन का भी OH लेफ्ट में होगा, OH यहां आएगा, H यहां आएगा। दूसरे वाले का तो OH राइट में होगा, तीसरे वाले का OH लेफ्ट में होगा, H right में होगा, चौथे वाले में भी इसमें H ही राइट में होता है और लास्ट में तो वही आता है HCH2OH। ये हो गया साहब बीटा डी गैलेक्टोज। आराम से देखो, OH H H OH OH H OH H H CH2OH, खट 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 बनता है अगर प्रैक्टिस होती है तो। प्रैक्टिस नहीं है तो मरोगे मुठभेड़ में। Beta D glucose, beta D gluco, glucose और गैलेक्टोज में एक ही फर्क है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में एक ही फर्क है, नंबर थ्री फोर, थ्री फोर दोनों में ध्यान से देखना, इसमें थ्री फोर दोनों में एच राइट में होता है और ग्लूकोज में केवल इतना फर्क है कि ग्लूकोज के अंदर केवल थर्ड में एच राइट में होता है। तो बीटा डी ग्लूकोज भी सेम ही दिखेगा, ऐसा ही दिखेगा। इसमें भी पहले वाले में OH लेफ्ट में ही होगा, दूसरे वाले में OH राइट में होगा, केवल इसमें तीसरे वाले में एच राइट में होता है, चौथे वाले में वापस OH राइट में, पांचवें वाले का तो कुछ है ही नहीं, ऐसा आ जाएगा।
One two three four five six. तो O H H, O H H, H O H, O H H, H C H two H. आ रहा है समझ में? सबसे इजी चैप्टर है। हाँ और क्या, बस आपको इसको कनेक्ट करना है, पानी निकालना है। कहाँ से निकालना है बता देता हूँ। इसका सी वन ले लो, उसका सी फोर ले लो, बस हो गया। इसका सी वन, इसका सी फोर कर दे कनेक्ट। मतलब यहाँ से ओ एच, यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, ऐसे निकालना है, बस हो गया। Let's connect these, let's connect. चलो जोड़ दें, आ जाओ बच्चा, जोड़ देते तुमको, आ जाओ कनेक्ट कर देते हैं, घबराना नहीं, अभी हम बहुत प्यार से तुम्हें कनेक्ट करेंगे। करें कनेक्ट? चलिए कैसे होगा, निकाल दो इसको, गायब कर दो, बस इनको ओ के थ्रू कनेक्ट कर दो। ये बन गया ग्लाइकोसाइडिक बंध, हो गया। चलो लास्ट करते हैं अब नंबर सेवन, स्टार्च के बारे में देखते हैं। स्टार्च क्या होता है? स्टार्च की वास्तव में दो वैरायटियां होती हैं। स्टार्च की दो वैरायटियां होती हैं। पहली होती है अमाइलेज, अमाइलोज, अमाइलोज, और दूसरी होती है अमाइलोपैक्टिन। देखें जो आपका अमाइलोज है वो स्टार्च का पंद्रह से बीस परसेंट होता है। मतलब स्टार्च में पंद्रह से बीस परसेंट अमाइलोज होता है और अस्सी से पिचासी परसेंट आपका एमिलोपैक्टिन होता है। दोनों के स्ट्रक्चर्स में क्या फर्क है देखते हैं। आपको लेके आना है ग्लूकोज, ग्लूकोज लेके आ जाओ, जितने ला सकते हो, बनाओ ग्लूकोज खटाखट, जल्दी से फटाफट से प्यार से ग्लूकोज बनाते हैं।
कौन से ग्लूकोज? अल्फा डी ग्लूकोज, ठीक है। बनाओ, शुरू करें। कैसे बनते हैं बताया ना आपको, पहला वाला सुंदर बना देते हैं क्योंकि उसी को कॉपी पेस्ट करेंगे ना फिर अपन। चलो अल्फा है, पहले वाले का भी OH राइट में, दूसरे वाले का भी OH राइट में, तीसरे वाले का OH लेफ्ट में, चौथे वाले का OH राइट में वापस, पांच वाले में दिमाग लगाना ही नहीं है, H C H two O H। बस ऐसे लेते जाओ। ये एक अल्फा डी ग्लूकोज है, दूसरा अल्फा डी ग्लूकोज, तीसरा अल्फा डी ग्लूकोज, ऐसे ले लो। वन फोर कनेक्ट करते जाओ आपस में बस। ये वन है, ये फोर है, ये इसका वन है, ये सामने वाले का फोर है। बस यहाँ से ये कनेक्ट होगा, पानी बाहर निकल जाएगा इधर से, और ये आपस में ऐसे कनेक्ट हो जाएगा। ये लो ग्लाइकोसाइडिक बंध, ये आपस में ऐसे कनेक्ट हो गया, ग्लाइकोसाइडिक बंध। ये किसी और से कनेक्ट हो रहा होगा, ये ओ के थ्रू किसी और से कनेक्ट हो रहा होगा, और ऐसे ये भी ओ के थ्रू किसी और से कनेक्ट हो रहा होगा। तो ऐसे पॉलीमर के जैसा, बहुलक के जैसा कनेक्ट हो, बहुलक के जैसा कनेक्ट हो, तो ये आपका है अमाइलोज। अब आप एक, अब अमाइलोपेक्टिन क्या होता है? अमाइलोपेक्टिन में अमाइलोज उठा के ले आओ आप, ये अमाइलोज आप उठा के ले आओ, उठा के लिया है, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा इसको, एक मिनट, आएगा तो पूरा ही आएगा। चलो वापस बना देते हैं, वापस क्यों बनाएंगे, बट वापस बनाने में इतना बड़ा टाइम वेस्ट होगा। कॉपी करते हैं इसको। ये अपन लेके आ गए अमाइलोज, ऐसे कैसा अमाइलोज उठा के लिया है, ठीक है। ये आप अमाइलोज उठा के लिया है। अब थोड़ा अमाइलोज को छोटा कर लेते हैं।
इसका ओ कनेक्टेड है आगे, ठीक है। ये अमाइलोज की एक चेन आप लेकर के आ गए, ऐसे ही ऐसे एक चेन आ गई अमाइलोज की। अब ऐसे अमाइलोज की दूसरी चेन आ गई, ठीक है, ऐसे अमाइलोज की दूसरी चेन भी आ गई, ये ऐसी चेन आ गई, ऐसे अमाइलोज की दूसरी एक और चेन है, बना देते हैं यहाँ पे, ये दूसरी चेन हो गई, ऐसी ऐसी एक यहाँ आ गई, ऐसी एक यहाँ आ गई। O H H H O H H H C S two O H. बस नोटिस करना, मैंने ऊपर वाली चेन का ओ एच अभी काम में नहीं लिया है। हाँ, तो अमाइलोपेक्टिन में क्या होता है, अमाइलोपेक्टिन में क्या होता है, इसकी एक चेन नीचे, इसी की एक चेन ऊपर। बस एक बात का ध्यान रखना, ऊपर वाली चेन का जो पहला कार्बन है ये ओ बन के कहीं जाता है ना, ये ओ बन के अटैच होता है ना, ये देखो ऐसे ये ओ बन के अटैच होता है ना, मैंने इसको ओ बन के अटैच होने नहीं दिया। अब मैं क्या करूंगा, इस पहले की सहायता से ये जो इसकी दूसरी चेन है इसके छठे कार्बन के साथ में कनेक्ट होऊंगा। यहां पे कनेक्शन केवल कौन सा है, सी वन सी फोर। इस चेन में कौन सा कनेक्शन है, इस चेन में कनेक्शन है सी वन सी फोर। इस चेन में भी कौन सा कनेक्शन है, सी वन सी फोर। अब सी वन सी फोर वाली, सी वन सी फोर वाली दो अमाइलोज की चेन आपस में भी कनेक्ट होती है, और वो आपस में कनेक्ट कैसे होती है, सी वन और सी सिक्स से। किससे, सी वन और सी सिक्स से। तो सी वन ये रहा आपके पास, इसका ओ एच और उसका एच, तो इसका ओ एच इसका एच, ऐसे करके ये आपस में भी कनेक्ट होती हैं इस तरह से।
ऐसे, बस ये हो गया। तो ये जो सी वन सी, इसको बोलते हैं अल्फा लिंक, ये भी अल्फा लिंक होता है और ये भी अल्फा लिंक होता है। तो ऐसे बेटा कुछ नहीं करना है, आपने अमाइलोज तो इजीली बना लिया था, एक अमाइलोज ले आओ, दूसरा भी अमाइलोज ले आओ, बस जो ऊपर वाली चेन है उसके फर्स्ट कार्बन को आगे अपने जैसे दूसरे अल्फा डी से कनेक्ट मत होने देना, बस इस फर्स्ट कार्बन के OH को नीचे वाली चेन के सिक्स नंबर से पकड़ करके पानी बाहर निकाल देना और आपस में कनेक्ट कर देना। तो दो अमाइलोज की चेन जब C1 और C6 से आपस में कनेक्ट होती हैं तो आपका बनता है अमाइलोपेक्टिन। बात खत्म। बस आपको प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करने में कोई दिक्कत होगी नहीं। अब लास्ट हमको करना है सेल्यूलोस, आज का लास्ट है हमें प्रैक्टिस आप लोग पीडीएफ देख के कर लेना। लास्ट आपका है सेल्यूलोस, लास्ट आपका है सेल्यूलोस, सेल्यूलोस बनाए, कुछ नहीं होता है इसमें, आपको लेना है बीटा डी ग्लूकोज। बना सकते हो बीटा डी ग्लूकोज, बनाओ फटाफट से। कैसे बनाओगे? अरे यार ये नाटक करेगा। बस बीटा डी में क्या होगा, OH लेफ्ट में होगा फर्स्ट कार्बन पे, सेकंड पे तो OH राइट में होता ही है, बस थर्ड पे, थर्ड पे फिर OH लेफ्ट में हो जाता है, फोर्थ पे OH वापस राइट में ही होता है, और लास्ट में तो ऐसा ही होता है। चलो ये है आपका beta D glucose, OH H H OH OH H H OH C S two H. अब इसको लेके आ जाओ, इससे शुरू करेंगे। ये ऐसे कनेक्ट होता हुआ जाएगा, देखना कैसे। C1 C4 आपस में कनेक्ट होते हुए जाएंगे, C1 C4 C1 C4 C1 C4। यहां अल्फा डी ग्लूकोज के बीच में कनेक्शन हो रहा है इसलिए इसको बोलते हैं अल्फा लिंक। यहां बीटा डी में कनेक्शन होगा इसलिए इसको बोलेंगे बीटा लिंक। कुछ नहीं करना है, फर्स्ट और फोर्थ को कनेक्ट करते जाओ बस। तो इसका फोर्थ और इसका फर्स्ट OH H आपस में कनेक्ट कर दो, पानी बाहर निकल के, पानी बाहर निकाल के कनेक्ट कर दो। ये लो फर्स्ट एंड फोर्थ, ये इसका फोर्थ, ये इसका first, first and fourth, OH और H, पानी बाहर निकाल के कनेक्ट कर दो, ये लो। <coughs> इसका फोर्थ भी किसी से तो कनेक्ट हो रहा होगा, और ऐसे ही इसका फर्स्ट भी, इसका फर्स्ट भी किसी से तो कनेक्ट हो रहा होगा, ऐसे ऊपर, ऐसे, बस। तो कुछ नहीं है, आपका C1 और C4 के बीच में क्या है, बीटा लिंक है, और ये आपका बन जाता है बेटा सेलुलोस। खत्म, डन। तो चीजें आसान थी और मेरे पास कॉपी पेस्ट करने का ऑप्शन था। अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को आराम से देखिए, पॉज कीजिए, पॉज करके डायग्राम बनाइए, नहीं बन रहा है तो देखिए कैसे बनाया है। बस इसमें अभी तक जो मैंने आपको डायग्राम की प्रैक्टिस करवाई है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही था कि आप स्टार्टिंग के चार आसानी से बनाना सीखें। ग्लूकोज के alpha D glucose, beta D glucose, ये आपको प्रॉपर आना चाहिए। Alpha D galactose, beta D galactose proper आना चाहिए। Alpha D fructose, beta D fructose proper आना चाहिए। उसके बाद तो बस आपस में कनेक्ट करके बनाया है, आपस में कनेक्ट करके माल्टोज, आपस में कनेक्ट करके लैक्टोज, आपस में कनेक्ट करके स्टार्च, आपस में कनेक्ट करके सेल्यूलोज, बस डन। समझ आ गया साहब? चलो, तो ये था सारे स्ट्रक्चर्स को हम लोगों ने प्रैक्टिस किया। अब मैं आप सभी से कमेंट चाहता हूं कि आपको ये LECTURE कैसा लगा, क्या आपसे सारे स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, आप मुझे कमेंट करके बताओगे। और कमेंट करना, कोई भी एक स्ट्रक्चर बना के कमेंट करना कि हाँ सर हमको मजा आया। तो मैं आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगा इस वीडियो के लास्ट में कि आपको ये क्लास कैसी लगी। सभी को किसी भी हालत में इस वीडियो के लास्ट में मुझे कमेंट करके जरूर बताना है कि स्ट्रक्चर मक्खन हुआ या नहीं हुआ। ठीक है बच्चों।